हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek Mishra trading में। टेस इन्वेस्टर जस्ट अभी थोड़े टाइम पहले ही Orient Green Power company limited के भी क्वार्टर थ्री के नतीजे आ गए हैं। तो कैसे आए हैं नंबर, उसी को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद चार्ट पे भी बात करेंगे। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग sharemarket से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पोस्ट करते रहते हैं, जैसे NEWS हो गया, dividend announcement, quarterly earning results results, उसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वीडियो को भी लाइक करिए दोस्तों, क्योंकि हम लोग लगातार जैसे जैसे ही क्वार्टर के नतीजे आ रहे हैं तुरंत तुरंत अपलोड किया जा रहा है, तो उसके लिए एक लाइक तो बनता है। लाइक करिए और कमेंट भी करिए कि आपको इस कंपनी के अभी जो नतीजे आए हैं वो कैसे लगे वीडियो देखने के बाद। चलिए हम लोग फटाफट शुरू करते हैं वीडियो को। तो ट्वेंटी टू रुपीज़ टेन पैसे के अराउंड trade कर रहा है अभी। प्रॉफिट बुकिंग जाहिर सी बात है, नतीजे आए हैं तो उसके बाद गिरना ही था। तो एक अच्छे रिजल्ट अभी भी 262% का बढ़िया सा हम लोगों को, सभी को जो लोग जब मैंने रिकमेंड किया था तब से जो बन के चल रहे हैं, अच्छा खासा अभी भी उसमें रिटर्न हम लोगों को मिल रहा है। और अभी इसी के कैसे नतीजे आए हैं वही समझते हैं। बाकी सारी चीज़ें ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत बार डिस्कस कर रखा है, सभी लोग नंबर जानने के लिए ही आए हुए हैं, तो नंबर समझते हैं हम लोग। दोस्तों क्विक अपडेट करूंगा सबसे पहले इसकी फाइनेंशियल्स को, फिर उसके बाद नतीजे समझते हैं। तो अच्छी मार्केट कैपिटल वन थाउजेंड से ऊपर, बुक वैल्यू इसकी सिक्स रुपीज़ नाइन्टी वन पैसे की है, तो अब बुक वैल्यू से भी ऊपर चला गया है। और पिछले बारह महीने की परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो जो कंपनी का परफॉर्मेंस रहा है वो बहुत ही बेहतरीन रहा है। five hundred fifty one percent profit growth रही है, सेल ग्रोथ thirty nine point nine percent रही है, थर्टीन पॉइंट नाइन परसेंट रही है। यहाँ पे आपको दिखेगा कि यहाँ पे थोड़े नंबर ढीले हैं क्यू टू से क्यू थ्री के, तो अभी चेक कर लेते हैं हम लोग कि कितना कुछ है, कितने ज़्यादा कम आए हैं इस बार। पर दोस्तों जो कंपनी की बात करें तो इसका जो पूरा बिजनेस है पावर जनरेशन का वो रिन्यूएबल सोर्सेज पे है, मतलब फ्यूचर प्रूफ कंपनी है और अच्छी खासी चल भी रही है। उसी की वजह से इतनी बड़ी जो रैली है आप लोगों को दिखेगा कि एक टाइम पे एक रुपये पचहत्तर पैसे पे थी और ट्वेंटी एट रुपीज़ एट्टी पैसे तक गई है, तो ये बहुत बड़ी बात हो जाती है। अगर इस लोगों को यहाँ पे आप रिटर्न की बात करेंगे तो भरपूर रिटर्न इस शेयर ने दिया है। अब नतीजों को डिस्कस करते हैं जो जस्ट आए हैं कि कैसे आए हैं। तो जैसे कि पहले मैं बताऊं दोस्तों कि कंपनी का पुराना डाटा आप देखेंगे तो वहाँ पे बहुत टाइम इसको लॉस में ही रही है और कुछ क्वार्टर इसके अच्छे गए हैं, कुछ वापस से लॉस में ही गए हैं। पर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि इसका जो सितंबर वाला होता है, सितंबर का जो रिजल्ट रहा है वो काफ़ी बेटर रहता है हमेशा ही। इसके आप पुराने डाटास देखेंगे।
जैसे 2019 का सितंबर देखेंगे, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ क्योंकि आप देखेंगे यहाँ पे भी बहुत अच्छा इसके रिजल्ट्स आए थे, फिर सितंबर में वापस से इसके अच्छे नंबर आए थे। मतलब सितंबर का क्वार्टर जो रहता है इस कंपनी के लिए काफ़ी बेटर जाता है सेल के मामले में भी। और और एक चीज़ और भी आपको, जैसा कि इसमें जब मैंने आपको लास्ट टाइम, क्योंकि रिन्यूएबल सोर्सेज पे एनर्जी जनरेट करती है कंपनी, तो जो मार्जिन होता है दोस्तों, प्रॉफिट का जो मार्जिन होता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट का, वो बहुत ही ज़्यादा होता है। आपको क्लियरली दिखेगा। कोई कोई क्वार्टर होगा कि जिसमें कंपनी ने, जैसे कि हाइड्रो पावर प्लांट हो गए फॉर एग्जांपल, अगर इस कंपनी के है जैसे, वैसे तो विंड का भी है सोलर का भी है, पर मैं हाइड्रो पावर का ले रहा हूँ, तो उसका मेंटेनेंस चार्जेस कभी कभी किसी ईयर में किसी क्वार्टर में ही, क्योंकि ऐसा तो है नहीं उसको हर महीने मतलब बहुत ज़्यादा उस पर खर्च करना पड़ रहा है मरम्मत के लिए, तो जब भी करना पड़ रहा है तब कंपनी का एक्सपेंसेस थोड़ा ज़्यादा आ रहा है। ओवरऑल देखा जाए तो मार्जिन जो है प्रॉफिट का वो बहुत ज़्यादा है। बेचती देखिए, बेचती जब भी है अच्छा खासा इसने बेचा है, किसी किसी में एक्सपेंसेस थोड़े ज़्यादा रहे हैं, पर आपको दिखेगा यहाँ पे भी देखिए अभी जो लेटेस्ट आया है वहाँ पे भी आपको दिखेगा कि 58 करोड़ से ज़्यादा का प्रॉफिट हुआ है। देखिए सेल जो है वो 82 करोड़ ही रही है, पर 58 करोड़ बहुत बड़ा यहाँ पे आपको दिखेगा सेल जो एक्सपेंसेस है वो कितने खर्चे कितने कम है, तो हर टाइम पे ऐसा ही रहा है, तो बहुत अच्छा है इसका इस टाइप से जो आ जाता है। देखिए यहाँ पे परसेंटेज भी लिखा हुआ है, तो ये बहुत अच्छा आ जाता है और अच्छी परफॉर्मेंस भी रही है। अब इसके बात कर लेते हैं जो अभी रिजल्ट्स आए हैं वो कैसे हैं। तो आपको लास्ट ईयर का देखना है, सॉरी कैसे सर्कल लग रहा है, लास्ट ईयर का देखना है, इस क्वार्टर का देखना है जो जस्ट अभी क्वार्टर थ्री हो रहा है, और लास्ट क्वार्टर का। तो लास्ट ईयर से कंपैरिजन करते हैं तो सेल भी बेटर है, मतलब जो ऑपरेटिंग से प्रॉफिट है वो डबल है, ठीक है, यहाँ पे क्लियरली डबल आया है लास्ट ईयर से इस बार के नतीजे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। प्रॉफिट बिफोर टैक्स में भी बात करें तो बहुत बेहतरीन है, वहां पे बीस करोड़ का कंपनी को बीस करोड़ से ज़्यादा का लॉस हुआ था लास्ट ईयर, और यहाँ पे 5.97 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जो कि वापस से एक स्टिल एक अच्छा नंबर है। और आप इसके पुराने डाटास देखेंगे दोस्तों जैसे 2019 का, तो वहाँ पे भी नेगेटिव में ही नंबर था। तो ये पहली बार है कि दिसंबर में भी कंपनी ने कैसे भी करके यहाँ पे एक अच्छा नंबर लेके आई है। 5.97 करोड़ एक अच्छा नंबर हो जाता है लास्ट के ईयर से, क्योंकि पहले के क्वार्टर में देखेंगे आप लॉस में ही रही है, तो ये बहुत अच्छी बात है। और सितंबर से जो है, क्योंकि सितंबर में हमेशा इस कंपनी का प्रॉफिट आप देखेंगे कुछ ज़्यादा ही बेटर होता है, सितंबर में शायद खर्च ज़्यादा नहीं करने पड़ते। और बहुत सितंबर में ट्रेस इन्वेस्टर आपको मैं बताता हूँ क्या होता है। सितंबर में ऐसा हो सकता है, जस्ट आ, मेरा है, क्योंकि जून के बाद जो सितंबर वाला क्वार्टर रहता है उस टाइम पे आप देखेंगे कि अच्छा खासा मौसम रहता है, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं रहती है, तो उसकी वजह से शायद एनर्जी ज़्यादा जनरेट होती होगी, क्योंकि सोलर के प्लांट है इसके पास, तो उसकी वजह से हमेशा जो इसका सितंबर वाला क्वार्टर है उसमें आप देखेंगे काफ़ी अच्छी कंपनी ने सेल किया है बड़े नंबर से। इसका आ, जो सेल है वो एक करोड़ में भी पहुंच जाता है। और आप देखेंगे नॉर्मली जो है वो सितंबर क्वार्टर के ही डाटा में आपको नज़र आता हुआ दिखाई देगा। तो बट स्टिल जो अभी नतीजे हैं वो तो <clears throat> last quarter से काफ़ी कमी है ही, क्योंकि वहाँ पे 61.62 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, तो एक बहुत बड़ा नंबर आ जाता है। और जो इस बार का है पर बेटर है लास्ट ईयर से। स्टिल दोस्तों अब कंपनी देखिए लगातार तीन क्वार्टर जो अभी नए हैं उसमें कहीं पे नेगेटिव में नंबर नहीं गया है, तो ये बहुत बेटर बात है। अब ये नंबर थोड़े आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट में तो कंपनी ने अच्छा किया है, पर लास्ट क्वार्टर में स्टिल ऑपरेटिंग प्रॉफिट का भी नंबर ज़्यादा बड़ा था, पर लास्ट ईयर से आपको पता ही है बहुत बेहतरीन है। तो ऐसे कुछ ज़्यादा ख़राब नंबर नहीं कहूँगा मैं, क्योंकि लास्ट ईयर से कंपनी ने बहुत अच्छी ग्रोथ की है, बहुत ज़्यादा ही अच्छी ग्रोथ किया है, पर लास्ट क्वार्टर से नंबर इसके थोड़े कम है, तो उसको लोग देखते हुए थोड़ा सा हो सकता है कि अभी जैसे कि इसमें प्रॉफिट बुकिंग आपको दिख रहा है, तो एक लेवल आने के बाद वापस ये शेयर सपोर्ट पे आएगा और उसके बाद वापस से ग्रोथ करेगा, ये कंक्लूजन निकल के आता है। और ओवरऑल बात करें रिजल्ट्स की जो अभी आए हैं तो वो अच्छे हैं, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। प्रॉफिट लॉस बुक में भी आपको मैं थोड़ा सा एक चीज़ ही कहूँगा, क्योंकि आप इसको पुराने डाटास देखेंगे दोस्तों तो वहाँ पे आपको दिखेगा कि नंबर नेगेटिव में ही रहे हैं। ये 2020 वाला एक बार प्लस में आया, फिर उसके बाद जो कोविड वाला गया उसमें भी नंबर इसके नेगेटिव में ही रहे। पर यहाँ पे भी आप देखेंगे जो मार्जिन है वो बहुत बड़ा है, तो आगे चल के जैसे जैसे इसने और इन्वेस्टमेंट करके और ग्रोथ अपने प्लांट बढ़ाए तो उसके बाद जो ये प्रॉफिट का मार्जिन हो जाएगा वो और भी बड़ा हो जाएगा, क्योंकि सेल तब और कर पाएगी कंपनी। स्टिल अभी भी जो चल रहा है उसका बहुत बेटर है। अभी जो इसको इस ईयर का है वो 25 करोड़ प्लस में चल रही है, क्योंकि लगातार तीन क्वार्टर आपको जैसा कि ऊपर बताया मैंने आपको दिखेगा तीनों के नंबर प्लस में, तो ये बहुत अच्छी बात है। बाकी इसकी कंडीशंस में कोई और दिक्कत तो नहीं है एज सच। अभी हम लोग क्वार्टरली रिजल्ट डिस्कस कर रहे थे, मैंने आपको उस पर अपडेट कर दिया। चलिए अभी हम लोग इसके चार्ट पे बात कर लेते हैं दोस्तों। तो मैंने जैसा कि आप लोगों को इसमें टारगेट और बाकी सारी चीज़ें दिया था, तो टारगेट तो हिट हुए ही, 26 तक का टारगेट हिट हुआ, 32 वाला काफ़ी दूर है और अब नतीजे आ गए हैं। तो इसके बाद अब जब आपको सपोर्ट मिले तो कहाँ पे खरीदना है। फिलहाल दोस्तों अभी सपोर्ट के लिए इसमें बिल्कुल अभी जस्ट कुछ भी नहीं दिख रहा है सपोर्ट के लिए। सपोर्ट हम लोगों को तब मिल पाएगा इसमें, मैं एक सेकेंड इसका चार्ट ऐसे करूं, सपोर्ट हम लोगों को तभी मिल पाएगा जब इस टाइप से इसमें फ्लैट दिखे हम लोगों को, थोड़ा ऐसे टिके कहीं पे। अभी ऐसा कहीं पे भी नहीं हो रहा है। इसके चार्ट में आप देखेंगे कि जस्ट इसमें दो दिन प्रॉफिट बुकिंग आई है, बीच बीच में खरीदारी भी हुई है।
तो आप लोगों को अगर इसको खरीदने जाना है तो अभी इसको थोड़ा सेटल होने देते हैं चार्ट में। जब ऐसे थोड़ा पाँच छः दिन ऐसे हम लोगों को एक लेवल के अराउंड दिखे कि हाँ इसी लेवल के अराउंड trade कर रहा है, तो फिर मैं आप लोगों को इसमें टारगेट का अपडेट करूंगा। फिलहाल तो अभी टारगेट का अपडेट इसमें कुछ नज़र नहीं आ रहा है, मतलब बाय के लिए जो पोजीशन है वो कुछ भी अभी नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि शेयर सेटल ही नहीं है। अभी हो सकता है गिरे तो थोड़ा और भी नीचे जा सकता है, बढ़े तो और थोड़ा बढ़ सकता है। जो पहले से खरीद के रखे हैं उनके लिए तो यही रहेगा, क्योंकि नतीजे हम लोगों ने देख लिए हैं, आप इजिली होल्ड करके चल सकते हैं। और भी लंबा अगर आपको चलना है तो, तो यही इसमें फिलहाल अपडेट हो जाएगा। बाकी जैसे ही जैसे इसमें चार्ट में और सपोर्ट बनेगा मैं आपको अपडेट करूंगा। Thanks for watching this video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट कंपनी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।